Hello everyone, this is Waheed from Tataco. तो अपनी आज की इस वीडियो में हम Elementor का theme builder के जो बाकी फीचर्स रहते थे उसको देखते हैं। उसमें एक फीचर है search results, तो उसको देख लेते हैं। उसमें एक और फीचर था, क्या नाम था उसका, लूप। तो लूप को हम अभी नहीं करेंगे क्योंकि आगे चल के कुछ वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि लूप क्या होता है और कैसे यूज़ होता है। तो फिलहाल हम लूप को स्किप करेंगे और इसमें बाकी क्या है, search results, तो इसको देख लेते हैं। प्लस पे हमने क्लिक करना है, तो Elementor पैनल ओपन हो रहा है, ओपन हो गया है। तो ये कौन सी template होती है? ये वो template होती है जब कोई हमारी website पे search bar use करता है, मतलब कोई चीज़ सर्च करता है, तो उसके सामने कुछ आर्काइव्स आ रही होती हैं, मतलब उसके जो रिजल्ट्स आ रहे होते हैं। जैसे हम गूगल पे जाते हैं ना, गूगल डॉट कॉम, तो इसमें एक सर्च बार है, ठीक है। इस तरह कोई और वेबसाइट्स होती हैं, जैसे कि एक website है get in to P C dot, तो इसमें भी शायद कोई सर्च बार हो, इस साइड पे होती है शायद, अभी ये पूरी लोड नहीं हुई। ये देखें, इस साइड पे सर्च बार है। तो एक तो ये आर्काइव शो हो रही है ना, ये आर्काइव और है। और जब मैं कोई चीज़ सर्च करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इधर सर्च करता हूँ सी क्लीनर, तो मैंने ये सर्च किया इधर, और अभी ये जो आर्काइव आ रही है ये आर्काइव search results की आर्काइव है, है तो बिल्कुल उस जैसी ही, लेकिन ये और होती है, दूसरी और होती है, ठीक है। तो ये जो आर्काइव है इसको कहते हैं search results archive, search result template. तो वो हम इधर सेट करते हैं कि वो हमने कैसी शो करवानी जब कोई हमारी website पे आके कोई चीज़ सर्च करता है। फिलहाल वो कहाँ सर्च करेगा हमारी वेब-, website से? हमारी ये website है, इस पर कोई सर्च बार है ही नहीं, लेकिन हम लगा तो सकते हैं ना, जहाँ पे मर्जी लगाना चाहें वो तो हम लगा सकते हैं, वो तो आपको पता है कैसे लगाना है। तो अगर लगा हो या ना लगा हो, template इस तरह की आएगी जैसे हम बनाएंगे, ठीक है। तो आपको दिखाता हूँ कि सबसे पहले तो हम आर्काइव टाइटल, टाइटल से क्या होगा, टाइटल से मुराद वो है कि जब कोई सर्च करेगा वो जो वर्ड सर्च करेगा ना वो इधर इसके आगे लिखे हो जाएंगे। जहाँ पे लिखा है ना search results for, आगे ये कॉलन है, उसके आगे खाली है, तो ये जो खाली स्पेस है ना यहाँ पे लिखा आएगा जो भी वो बंदा सर्च करेगा, जो वर्ड्स भी होंगे उसमें जो भी सर्च करेगा वो उसके आगे लिखा जाएगा। जैसे मैंने सी क्लीनर सर्च किया ना, देखिए इधर लिखा रहा है search results for, आगे जो मैंने सर्च किया, ये मैंने सर्च किया था तो वो आगे लिखा हुआ आ गया।
तो इसी तरह हमारा भी लिखा आएगा search results फॉर, उससे आगे जो भी हम लिखेंगे। अगर हम चेंज करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ search results फॉर की जगह कुछ और लिखा हुआ हो इस जगह पे और आगे जो बंदा सर्च करे वो लिखा है, तो मैं इधर क्लिक करूँगा, ये जो रेंज का आइकन है और एडवांस पे, तो इधर मैं बिफोर में कुछ भी लिख सकता हूँ जो मैं लिखना चाहूँ, जैसे कि यू सर्च फॉर। तो देखिए अभी ये लिखा गया यू सर्च फॉर उससे पहले। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आप कर सकते हैं, आप चेंज करना चाहें तो। और अगर आपने ये रिमूव करना है search results फॉर वाला, इसको इधर से बंद कर दें, इंक्लूड कॉन्टेक्स्ट, मतलब कि ये जो आगे लिखा आएगा, जो भी बंदा आगे लिखता है या फिर जो भी है। तो ये आपको पता चल गया कि यहाँ पे क्या लिखा आएगा, यहाँ पे लिखा आएगा जो भी बंदा सर्च करेगा। उससे आगे देखते हैं क्या है। उससे आगे हमारे पास कुछ आथर बॉक्स है, अगर लगाना हो तो लगाएं, नहीं लगाना ना लगाएं। नीचे है आर्काइव पोस्ट, तो इनको भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं। आप चाहें तो बिल्कुल अपनी जो नॉर्मल आर्काइव्स हैं उन, उन जैसा डिज़ाइन कर लें, उन जैसा डिज़ाइन नहीं करना तो आप किसी और तरह डिज़ाइन कर लें, जैसे भी डिज़ाइन आप करना चाहते हैं। तो ये कब शो होंगी? ये तब शो होंगी जब कोई हमारी website पे आके कोई सर्च बार यूज़ करेगा। अगर है तो यूज़ करेगा, नहीं है तो नहीं यूज़ करेगा, ठीक है। तो इधर से करते हैं इसको पब्लिश, और ये पूछ रहा है कहाँ पे शो करवानी है, तो देखें इसने पहले से पिक कर लिया search results पे। तो करते हैं इसको सेव एंड क्लोज, और ये जो हमारी template थी ये रेडी है। डिज़ाइनिंग करनी तो आपको आती है, वो आपको कर ले कर लोगे। जो चीज़ें मेन थी बताने वाली वो मैंने आपको बता दी हैं। अब इसको टेस्ट कर लेते हैं। टेस्ट करने के लिए हमें सर्च बार भी चाहिए होगा, तो चलते हैं अपनी website में और पहले एक सर्च बार लगाते हैं किसी पेज पे, किसी भी पेज पे लगा सकते हैं, हेडर में लगा सकते हैं, फुटर में लगा सकते हैं, या जहाँ पे मर्जी हम लगाना चाहें वहाँ पे लगा सकते हैं, कोई यूज़ ही करना है ना हमने। तो चलें फिर किस पेज पे लगाएं, इस पेज पे जाके लगाते हैं। हम पेज पे भी लगा सकते हैं, हेडर पे भी लगा सकते हैं, फुटर पे भी लगा सकते हैं, जहाँ भी मर्जी दिल करेगा वहाँ पे लगाएं। इसमें इशू नहीं है क्योंकि सर्च बार ने तो काम वही करना है, इधर लगा लगा हो या किसी और पेज पे लगा हो या हेडर पे लगा हो। तो सर्च के लिए Elementor की एक template है जो इधर से मैं सर्च कर सकता हूँ। सर्च करता हूँ मैं सर्च फॉर्म, ये आ गया सर्च फॉर्म। इसको मैं ड्रैग करके कहीं पे यूज़ करता हूँ, इधर देखें सर्च फॉर्म आ गया। करते हैं अपडेट, और अभी मैं इस पेज को व्यू करता हूँ इधर से। और अभी मैं इधर से जो कुछ सर्च करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं इधर सर्च करता हूँ हेलो हेलो लिख के मैं सर्च करने लगा हूँ। तो जो मेरे पास रिजल्ट्स आएंगे, अभी देखें हेलो नाम से कुछ भी नहीं है, लेकिन जो हमने template बनाई थी वो बिल्कुल वैसी आ रही है, मतलब कि लिखा आ रहा है search results फॉर और आगे लिखा आ रहा है हेलो, मतलब हेलो मैंने सर्च किया ना तो वो लिखा आ गया। अब नीचे लिखा आ रहा है it seems we can't find you are looking for, मतलब इनको कोई चीज़ मिली नहीं है जो मैं ढूंढ रहा हूँ। तो चलें मैं किसी पोस्ट का नाम मैं ये सर्च कर लेता हूँ, व्हाट इज़ लॉरम इप्सम। तो देखते हैं ए, कहाँ किस पेज पे लगाया था हमने, हम्म, ये पेज था, इधर सर्च करते हैं इप्सम, ठीक है, इप्सम मैंने सर्च किया तो देखें जो हमने template बनाई थी बिल्कुल वैसी, वही कलर्स, वही डिज़ाइनिंग, वही सब कुछ वो आ रहा है। तो आपको पता चल गया कि जो हमने सर्च रिजल्ट की template बनाई थी ये search results के लिए है, ये वैसे शो नहीं होती। वैसे ही हमारी template जो आर्काइव्स होती हैं वो वैसे की वैसे ही शो होंगी जैसी हमने उसकी template सेट की होगी। search results और चीज़ है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही करते हैं, नेक्स्ट अगली वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।